हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम और आज हम बनाने वाले हैं पालक की पूरी। पालक की सब्जी और दाल खा खा करके अगर आप बोर हो चुके हैं तो इस पालक की पूरी की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको बहुत ही पसंद आएगा। आप इस पूरी को ब्रेकफास्ट में बनाइए, लंच डिनर में खाइए या फिर आप इसे सफ़र में ले जाइए, ये बहुत ही अच्छे लगते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। साथ ही पालक में खूब ज़्यादा आयरन होता है, इसलिए हेल्दी भी होता है। तो चलिए आज की इस रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। पालक की पूरी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम ये पालक की पत्तियाँ ली हैं, जिसको मैंने अच्छी तरीके से धो करके साफ़ कर लिया है। अब इस पालक को हम बॉईल करेंगे तो उसके लिए कढ़ाई में मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है। जैसे ही पानी बॉईल होगा हम इसमें सारी पालक की ये पत्तियाँ डाल देंगे। अगर पत्तियाँ थोड़ी सी बड़ी हैं तो आप उसे तोड़ करके भी डाल सकते हैं। अब इसे दो मिनट तक हम बॉईल करेंगे। पालक को बॉईल होने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता, ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए बस उतना ही हमें इसे पका लेना है। तो दो मिनट में ही आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है, पालक हमारा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसे निकालेंगे। तो निकालते ही तुरंत हमें इसे ठंडे पानी में डालना है। ऐसा करने से जो पालक है उसका कलर एकदम इंटैक्ट रहता है, कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। आप चाहें तो इस पानी में बर्फ़ भी डाल सकते हैं। तो चलिए सारे पालक की पत्तियों को हम निकाल लेते हैं। सारी पत्तियों को निकालने के बाद हम इसे ठंडा होने देंगे और जैसे ये ठंडा हो जाएगा इसको निचोड़ करके हम इसका पूरा पानी निकाल देंगे। उसके बाद हम इसे एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। साथ ही हम यहाँ पे कुछ थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है डालना, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही हम यहाँ पे लेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, उसको छोटा छोटा काट करके डाल देंगे। साथ ही हम लेंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, उसको भी हम छील करके इसमें डाल देंगे और दो लेंगे हरी मिर्चें, इसको भी हम तोड़ करके इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो हरी मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं। अब सारी चीज़ों का बढ़िया से एक पेस्ट बना करके रेडी करेंगे। पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि पालक की जो पत्तियाँ हैं उसमें ऑलरेडी पानी है, तो ये अच्छी तरीके से पिस जाता है। तो चलिए पालक का एकदम बढ़िया सा पेस्ट मैंने यहाँ पे बना करके तैयार कर लिया है। इस पेस्ट को अब हम साइड में रखेंगे, उसके बाद हम आटा गूँथेंगे। तो उसके लिए एक मिक्सिंग बाउल में हम ले लेंगे दो कप गेहूं का आटा। साथ ही हम लेंगे एक चम्मच अजवाइन, उसको हाथों में रख करके अच्छी तरीके से क्रश करके हम इसमें डालेंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा जीरा भी इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर अजवाइन और जीरा दोनों भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो अजवाइन मैंने यहाँ पे डाल दिया है। हाफ टी स्पून डाल देंगे इसमें नमक, कलर के लिए डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और हाफ टी स्पून यहाँ पे डाल देंगे हम हींग। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे और मिक्स करने के बाद बीच में थोड़ा सा गड्ढा कर देंगे और उसमें ये सारा पालक का पेस्ट हम ऐड कर देंगे। हींग डालने से डाइजेशन में प्रॉब्लम नहीं होती और अजवाइन डालने से पूड़ी का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो चलिए सारा पेस्ट मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इसे अच्छी तरीके से आटे के साथ अब हम मिला लेंगे और मिक्स करके हम इसका एक बढ़िया सा आटा गूँथ करके तैयार करेंगे। अगर ज़रूरत ना लगे तो आप पानी ना डालिए, पर अगर आपका लगता है कि आटा सूखा सूखा सा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं आटा भी थोड़ा सा सूखा सूखा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो जिस जार में मैंने पालक को पीसा था उसी में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसमें ऐड कर दिया है ताकि जो उसमें बचा हुआ पालक है वो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। तो अब थोड़ा थोड़ा पानी हम इसमें डालते जाएंगे और इसका एक सख्त आटा गूँथ करके हमें तैयार करना है। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। जैसे हम पराठे के लिए आटा गूँथते हैं बस उससे थोड़ा सा सख्त हमें ये आटा गूँथना है। आटे को गूँथने के बाद हाफ टी स्पून हम इसमें ऑयल डाल देंगे। पूरे आटे में उसे अच्छी तरीके से फैला करके हम एक बार मिक्स कर देंगे।
ऐसा करने से आटे की जो ऊपरी परत है वो बिल्कुल भी नहीं सूखती है। तो आटे को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं आटा जो है अच्छी तरीके से सेट हो गया है। तो वापस से हम इसको एक दो बार अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसे चिकना कर देंगे। तो आटा हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसको बीच में से हम तोड़ करके इसे थोड़ा सा लंबा करके हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बनाएंगे। जैसे नींबू होता है ना, बिल्कुल उतने आकार की हमें छोटी छोटी लोइयाँ यहाँ पे तोड़ लेनी है, या फिर जितनी बड़ी या छोटी आप पूड़ी बनाते हैं या जितना पतला या मोटा बनाते हैं उस हिसाब से भी आप यहाँ पे लोइयाँ तोड़ सकते हैं। तो सारी लोइयों को तोड़ने के बाद एक लोई हाथ में लेंगे और दोनों हाथों के बीच में अच्छे से घुमा करके हम थोड़ा सा चपटा कर देंगे। ये देखिए, देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से हमें लोइयाँ बना करके तैयार करनी है। तो चलिए बाकी की बची लोइयाँ भी हम इसी तरीके से बना लेते हैं। तो सारी लोइयाँ मैंने यहाँ पे बना ली है। दो कप आटे से पच्चीस से तीस पूड़ियाँ हमारी बन जाती है। अब पाटे में हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, उसके बाद एक लोई रख करके हम इसकी छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाते जाएंगे। इस तरीके से ऑयल लगा करके बेलने से हमारी पूड़ियाँ बहुत ही आसानी से बनती है और तेल भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। अगर आप इसमें आटा लगा करके बेलेंगे तो जब आप उसे फ्राई करने जाएंगे तो जो आटा है वो जल जाता है, इससे तेल भी ख़राब हो जाता है। तो चलिए एक पूड़ी मैंने यहाँ पे बना ली है। अब इसी तरीके से बाकी की सारी पूड़ियाँ बना करके भी हम तैयार करेंगे। और अगर आप पाटे पे ऑयल नहीं लगाते तो आप थोड़ा सा लोई पे ऑयल लगा करके भी इसे बेल सकते हैं। और क्योंकि आटा हमने सख्त गूँथा था इसलिए पूड़ियाँ बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो चलिए कुछ दस से पंद्रह पूड़ियाँ मैंने यहाँ पे बना ली है। अब एक कढ़ाई में हम ऑयल अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें ये पूड़ी डालेंगे और इसे बढ़िया से तल लेंगे। पूड़ी के डालते ही हम स्पून से थोड़ा थोड़ा दबाते जाएंगे। ऐसा करने से पूड़ी जो है वो बहुत ही आसानी से फूल जाती है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बन करके तैयार हो रही है। अब इसे पलट देंगे और दोनों तरफ से अच्छी तरीके से हम इसे फ्राई कर लेंगे। अगर आपकी कढ़ाई बड़ी है तो आप दो तीन पूड़ियाँ भी एक साथ से फ्राई कर सकते हैं। पूड़ी का कलर मैं बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं कर रही हूँ। अगर आप थोड़ा सा ब्राउन करना चाहें तो इसे आप एक्स्ट्रा थोड़ी देर के लिए फ्राई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया हमारी पूड़ी बन करके तैयार हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब इसी तरीके से बाकी की पूड़ियाँ भी हम तल करके तैयार करेंगे। पूड़ी को तलने के लिए सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखना है कि आप जब पूड़ी डालें तो उसे थोड़ा सा प्रेस करते जाएँ और कढ़ाई में तेल खूब सारा होना चाहिए, तभी आपकी जो पूड़ी है बहुत ही अच्छी तरीके से फूलेगी। तो चलिए सारी पूड़ियाँ मैंने यहाँ पे फ्राई कर ली हैं। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर फूली फूली हमारी पूड़ियाँ दिखाई दे रही है। साथ ही इसका कलर भी कितना ही सुंदर है। आप इसे दही के साथ, धनिया टमाटर की चटनी के साथ या फिर अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, या फिर आप इसे चाय के साथ भी खाइए, ऐसे भी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो गर्मा गर्म पालक की पूड़ी हमारी बनकर के तैयार है। आप भी इसे बनाइए और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।